जम्मू कश्मीर में आतंकवादी लगातार बीजेपी के जो कार्यकर्ता हैं और जो यहाँ पर अलग अलग लोग हैं उनको अपना निशाना बना रहे हैं और आज सुबह बीजेपी के सरपंच को गोली मारी गई है, जिसके बाद उनकी मौत हो गई है। बात करने के लिए हमारे साथ Kavinder Gupta हैं, जो पूर्व Deputy CM है जम्मू कश्मीर के। सर, जिस तरीके से ये पूरा लगातार बीजेपी के कार्यकर्ताओं को टारगेट किया जा रहा है कश्मीर में, कैसे देख रहे हैं आप?
देखिए, सबसे पहले तो मैं सज्जाद अहमद खांडे, जिनकी आज हत्या हुई है, अपना उनके प्रति, उनके परिवार के प्रति संवेदना प्रकट करता हूँ। बहुत ही दुखदाई घटना है और जो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव हैं और विशेष करके भारतीय जनता पार्टी के, उनको निशाना बनाया जाना। और वसीम बारी के बाद आ, कल भी एक पंच को गोली मारी गई, लेकिन हालांकि वो बच गए, कोई ऐसा हादसा नहीं हुआ। आज हत्या किया जाना कहीं ना कहीं सिक्योरिटी लैप्स तो है ही। इसके अलावा एक सिक्योरिटी रिव्यू करने की ज़रूरत है। जो लोग पंचायत के इलेक्शन में लड़े थे, आज जिन्होंने हिम्मत दिखाई थी, आज उन पर इस प्रकार से निशाना बनाया जाना बड़ा चिंताजनक है। हालांकि सुरक्षा बल बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और पिछले लगभग छः महीने में 200 मिलिटेंट्स को मार गिराया गया है, लेकिन पाकिस्तान और मिलिटेंट्स की जो फ्रस्ट्रेशन है वो खुल करके सामने आ रही है।
लेकिन सर, जिस तरीके से लगातार बीजेपी के कार्यकर्ताओं को टारगेट करना, इसके पीछे आप क्या रीजन देखते हैं, वो भी कश्मीर में?
आप जानते हैं कि बाकी जो पार्टियां हैं वो मिलिटेंट्स के सपोर्टर्स हैं, चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, चाहे पीडीपी हो, चाहे कश्मीर की कांग्रेस हो, तो उस हिसाब से भारतीय जनता पार्टी के लोग ही नेशनल फ्लैग को उठा करके वहाँ पर सारा काम कर रहे हैं और अच्छा काम कर रहे हैं, इसीलिए विशेषता उन्हीं को टारगेट किया जाता है।
लेकिन पीछे पिछली बार हमने देखा कि आपके डिस्ट्रिक्ट के जो पूर्व प्रेसिडेंट थे उनको गोली मारी गई, फिर अजय भारती हैं उनको गोली मारी गई सरपंच को, और सरपंचिस को लगातार टारगेट किया जा रहा है। सरपंचिस की सुरक्षा को लेकर चिंतित है आप?
बिल्कुल, मैं पहले भी इसके बारे में काफ़ी एडमिनिस्ट्रेशन को, पुलिस को लिख चुका हूं, लेकिन बहुत सीरियसली इसको लेना होगा और रिव्यू करना होगा और जल्द करना होगा, नहीं तो अगर इस प्रकार की घटनाएं होती रही तो एक दहशत का माहौल तो होता ही है, उसके साथ मनोबल टूटता है, समाज में भी एक गलत मैसेज आता है। तो हालांकि अभी राज्यपाल नए हैं, उनके ध्यान में भी ये सारी चीज़ें लाई जाएंगी और एडीजी सिक्योरिटी या डीजी डीजी को ये सारी चीज़ें ध्यान में लाई जाएंगी।
तो आप देख सकते हैं, ये हैं Kavinder Gupta, पूर्व उप मुख्यमंत्री हैं जम्मू कश्मीर के, और साफ कहना है कि लगातार जिस तरह से टारगेट किलिंग हो रही है वो कहीं ना कहीं सुरक्षा में एक बड़ी चूक है और यहाँ पर जो पुलिस है उसको इस पे संज्ञान लेना चाहिए और पर्याप्त सुरक्षा जो है वो बीजेपी कार्यकर्ताओं को और सरपंचों को यहाँ पर दी जानी चाहिए। वीडियो जर्नलिस्ट एजाज अहमद के साथ शाहनवाज खान।